हेलो दोस्तों, welcome to my channel Neetika study point. और आज का हमारा टॉपिक है पादप कोशिका एवं जंतु कोशिका में अंतर। चलिए देखते हैं कि plant cell और animal cell में कौन-कौन से अंतर पाए जाते हैं। यहाँ पे सबसे पहले कोशिका भित्ति या फिर सेल वॉल की अंतर की हम बात करेंगे। इससे पहले जान लेते हैं कि आखिरकार जो कोशिका भित्ति है वो होती क्या है। तो कोशिका झिल्ली के बाहर निर्जीव पारगम्य तथा मोटी दीवार पाई जाती है, उसे कोशिका भित्ति कहते हैं। पादप कोशिका में कोशिका भित्ति पाई जाती है, उपस्थित होती है और इनकी जो कोशिका भित्ति होती है पादप कोशिकाओं की, उसमें सेल्यूलोज अथवा दूसरे जो कार्बोहाइड्रेट है उसकी ये कोशिका भित्ति बनी होती है। और यदि हम यहाँ पे जंतु कोशिका की बात करें तो यहाँ पे जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति अनुपस्थित होती है या फिर नहीं पाई जाती। यहाँ पे हमारा नेक्स्ट जो अंतर है वो है लवक या फिर प्लास्टिड को लेकर। यदि हम बात करें लवक क्या है, तो कोशिका द्रव्य में पाए जाने वाले गोल या अंडाकार रचना है, इनमें महत्वपूर्ण रसायनों का निर्माण होता है। तो यहाँ पे यदि हम पादप कोशिका की बात करें तो पादप कोशिका में लवक पाए जाते हैं। पादप कोशिका में मुख्यतः तीन प्रकार के लवक पाए जाते हैं, वर्णी लवक, अवर्णी लवक और तीसरा है हरित लवक। इसमें से जो पर्णहरिमयुक्त लवक या फिर हरित लवक जो कहलाते हैं तीसरे नंबर के लवक, वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे लवक उपस्थित हैं पादप कोशिका में। और यदि हम बात करें जंतु कोशिका में तो लवक जंतु कोशिका में नहीं पाए जाते हैं। तो ये हो गया लवक के बारे में। तीसरा है अंतर तारक का है या फिर सेंट्रोसोम। यदि हम बात करें सेंट्रोसोम क्या है, तो कोशिका द्रव्य में पाए जाने वाला कोशिकांग होता है तारककाय, जो कि कोशिका विभाजन में मदद करता है। यदि हम बात करें इसके बारे में तो कुछ शैवालों एवं कवकों को छोड़कर पादप कोशिकाओं में सेंट्रोसोम नहीं पाया जाता है। और यदि तारककाय बात करें जंतु कोशिका में तो जंतु कोशिका में सेंट्रोसोम पाए जाते हैं। हमारा नेक्स्ट अंतर है lysosome को लेकर। lysosome कोशिका द्रव्य में गोल गोल थैलीनुमा अंगाणुओं को कहते हैं। यह अंतः कोशिकीय पाचन में मदद करता है। तो यहाँ पे जो lysosome है वो पादप कोशिका में नहीं पाया जाता है, अनुपस्थित रहता है। और जो जंतु कोशिका है उसमें lysosome पाया जाता है। यहाँ नेक्स्ट है रिक्तिका या फिर vacuoles. Vacuoles की बात करते हैं तो रिक्तिका चारों तरफ से एक अर्धपारगम्य झिल्ली से घिरी होती है। इनमें तरल या ठोस पदार्थ भरे हुए होते हैं। तो यहाँ पे जो पादप कोशिका है उसमें रिक्तिका पाई जाती हैं और वो भी बड़ी रिक्तिका पाई जाती हैं। और यदि बात करें हम जंतु कोशिका में तो ये या तो नहीं पाई जाती हैं जंतु कोशिका में, या फिर यदि ये पाई भी जाती हों, उपस्थित भी हों तो अत्यंत छोटी छोटी संरचनाओं के रूप में पाई जाती हैं। हमारा नेक्स्ट जो अंतर है वो है माइटोकॉन्ड्रिया को लेकर। यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस भी कहा जाता है। यहीं पे जो कोशिकाओं के विभिन्न कोशिकांग है वहाँ के लिए यहाँ पे जो भोजन का है वो निर्माण होता है, तो इसीलिए इसे पावर हाउस कहा जाता है कोशिका का। माइटोकॉन्ड्रिया की बात करें तो पादप कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया उपस्थित होता है और जो इसकी जो संख्या यहाँ पे होगी पादप कोशिका में उनकी संख्या कम होती है। और यदि बात करें हम जंतु कोशिका में तो माइटोकॉन्ड्रिया जंतु कोशिका में पाई जाती है और ये अपेक्षाकृत यदि तुलना करें तो पादप कोशिका के तुलना में अधिक पाई जाती है। हमारा नेक्स्ट है मध्य पटल या फिर मिडिल लैमिला। यदि इसकी बात करें तो ये एक परत है जो दो कोशिकाओं का जोड़, दो कोशिकाओं को जोड़ने का कार्य करती है, मतलब बीच में दो कोशिकाओं को जोड़ने के लिए सीमेंट की तरह कार्य करती है। यहाँ पे पादप कोशिका में जो मध्यपट है वो पाया जाता है और ये जो विभाजन है कोशिका विभाजन, तो कोशिका विभाजन के समय पादप कोशिकाओं में मध्यपट का निर्माण होता है। यदि हम जंतु कोशिका में इसको देखें तो कोशिका, जंतु कोशिका में विभाजन के समय मध्यपट का निर्माण नहीं होता, नहीं बनता है। इस स्थान पर कोशिका का संकीर्णन पैदा होता है। तो दोस्तों ये थे हमारे जो जंतु कोशिका और पादप कोशिका को लेकर मुख्य अंतर। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए और हाँ, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल पाए और आप उसे देख पाएँ। Thank you for watching.